नमस्कार दोस्तों आप सभी का आपके अपने यूटूब चेनल जीके हलेपी वीदी जयारवी पर हार्दिक अभिनंदन एभम स्वागत हैं मित्रों इस वीडियो में हम बात करेंगे प्री बीएस्टीसी और पीटेट एकजाम 2020 के लिए राजस्तान समाने ग्यान के most important 50 questions के बारे में तो वीडियो को अंतिम समय तक द्यानपूरक देखे और अंतिमे आपसे एक जीके का question भी पूछा जाएगा जिसका जवाब भी आपको वीडियो के comment box में देना होगा तो दोस्तो वीडियो को start करें इससे पहले आपसे निवेदर रहेगा कि आपने अभी तक YouTube चैनल को subscribe नहीं किया है तो इसे subscribe जरूर करें और पास में जो बैल आइकन बनावा है उसे भी प्रेस कर दे ताकि जब भी हम new video upload करें तो आपको notification मिल जाए चलिए start करते हैं आज का first option राइट है यह दो जिले कौन कौन से बर्थपूर और दोलपूर यह आपको ध्याने रखने हैं अगर कोस्टन पुछा जाए कि उत्तर प्रदेश के साथ राजस्तान की कुल कितनी सीमा लगती है तो आपको ध्यान रखना है 877 किलोमेटर उत्तर प्रदेश के साथ राजस् निमलिकित में से किस वन्यजीव चेतर से किया गया था प्रोजेक्ट टाइगर का अरंब वाथा मिट्रो रन्थम्बो राष्ट्रे उद्यान श्वाई मादोपुर में अस्तित है अगला कोस्टन है राजस्तान में बालवों का पेला स्रंक्षित चेतर कौन से है बालवों क अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो इसे लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ इसे ज्यादा से ज्यादा सेर करें ताकि उन्हें भी फाइदा मिल सके चलिए अगला कोस्टन है राजस्तान में स्रवाधिक नदियों का उद्गम किस जले से होता भीज़ता है बताएं राजस्तान में जो सरवाधिक नदीयों का उद्गम होता है वो तो उद्यपूर जिलेसे के और राजस्तान के दो जिले से हैं जासे कोई भी नदी प्रवाइत नहीं होती है कौन-कौन से वह बिकानेर और चूरु यह आपको ध्याने रखना है चलिए अगला question है राजस्तान में सरवादिक नदीया कि संभाग में प्रवाइत होती है राजस्तान में जो सरवादिक नदीया के मित्रो वो प्रवाहित होती है कोटा संभाग में इस कोस्चन का Do fan right है ये तो संभाग हो गया अगर कोस्चन पूछा ज checking कि राजस्तान के कोन से जिले से सर्वाधिक नदियां प्रवाहित होटी है तो पाड जिले से सरवादिक नदियां प्रवाइट होती है और सबागी पाद करें तोग उट्टा सबाग हो जाएगा चलिए छटा कोस्टथ है पाली जिले का रनकपूर जेन मंदिर किस नदी के किनारे अस्तित हैं यह कोस्ट्थ बहुत बार पूछेंगे कि रनकपूर जेन प्रदान किए था बोगा मेड़ी नोहर हनुमानगड में इस्तितEr और के माराज window को वर्तमान सबरूप प्रदान किया था इस कोस्ट्ट सनगा डी option लेगह देवली टोंग में इस कोस्टन का डी ओफ्षिन राइट है चलिए नूओमा कोस्टन है ऊध्यपूर में स्तित्ट कौन क्यूंसि जीले राजस्तान की सबसे बड़ी मिठे पानि की जीले जैस समंध जील मित्रों उध्यपूर में इसीत है में माराणा जैसी येंगे दोबारा गोमती नदी के पानी को रोक कर गया थाण इस जीलका ըनाम है डेबर जील यह आपको द्यार रखायए एकज़ाम में कोश्चन पूछे जाता है कि कि सिर्द क है ननाम यह द्यार रख समयां हे जैसमा रख मत ला lettuce और बात करें जो साथ टापू है इनमें सबसे बड़ा टापू है बाबा का बांगड़ा और सबसे छोटा टापू है प्यारी ये भी आपको याद रखना है चलिए अगला कोस्ट ने मिवाड सासक मारना कुमबा ने अनेका नेक दुर्गों का निर्मान करवाया मारवाड के किस सासक ने कुमबा की तरह अपने समराज्य की रक्षारत अनेक किल्लों का निर्मान करवाया था तो मारवाड के रजा थे राब मालदेव इन्होंने मारवाड में अनेक किल्लों का निर्मान करवाया था इस कोस्टन का सी ओप्सन राइट है चलिए अगला सुमेल गिरी का यूद किस किसके मद्या लड़ागया था सुमेल गिरी का यूद यह इस यूद में विजयता को रहते से शेर सा सूरी और राम मालदेव के दो सेनापती थे जेता और कूपा इस युद में सहीद हो जाते हैं यह आपको याद रखना है कि चलिए अगला कोस्टन है मारवाड का परताब का जाता है मित्रो राव चंदर सेनको इस कोस्टन का सी ओप्सन राइट है चलिए तेरमा कोस्टन है हर्याना के साथ सरवादिक सीमा बनाने वाला जिला है हर्याना के साथ जो सरवादिक सीमा लगती है मित्रो वो लगती है हनुमानगड जिले की इस कोस्टन का डी ओप्सन राइट है अगर question पूछा जहें कि हर्याना के साथ नियूंतम सिमा किस जिले की लगती है तो आपको याद रखना है जैपुर जिले की नियूंतम लगती है और सुरवादिक लगती है हनुमानगड जिले की चलिए नेश्ट कोस्टनेर राज्ज्य के कने जिले गुजरात के साथ सिमा बनाते हैं। इस खॉस्टन का भी आपसन राइट है। एकजारड बाइश किलोमिटर है। इपोर्टेंट है यह पको ध्यान रखनी है। अभी जो च्छ जिले सीमा बनाते हैं वो कौन कौन सी हैं आपको याद रिखना बांस बड़ा डुंगरपूर उद्यपूर शिरोई जालोर बाड मेर यह च्छ जिला गुजरात के साथ सीमा बनाती हैं इनमें बात करें सरवादिक उद्यपूर बनाता है और नियुनतम बाड म बनाता है चले अगला कोस्ट ने फार्सी इत्यासकरों ने हस्मत वाला राजा किसे कहा है फार्सी इत्यासकरों ने हस्मत वाला राजा कहा है मित्रो राव मालदेव को इस कोस्टन का बी ओप्सन राइटर राव मालदेव को फार्सी इत्यासकरों ने हस्मत वाला राजा कहा है अगला कोस्टन है बिकानेर का कौन सा सासक अकबर और जहांगीर की सेवा मेरा बताए दोस्तों बिकानेर का कौन सा सासक अकबर और जहांगीर दोनों की सेवा मेरा तो माराजार आय सिंग रहे थे इसका सी ओप्सन राइट है चलिए सत्रवा कोस्टन है बिकानेर के परसीद कि एका निर्मान करता किसे कहा जाता है बतें दोस्तों भी न gonnak में जुनागड द्रुग जुनागड रुग नुब जुना घर भी न्रुग जुना घर दुपार संश Receел ॐ फिर पिछली बार विश्ट deed फिये की जुनागड मैल का स्थीते हैं अगर ईसा कोस्टन पुछ जए तो आपको ज्यानरे जुन्हागड मेल्स तीता दुंगरपुर में और जुन्हागड द्रूग स्थीता बेका निर में तो यह आपको यादे रखने हैं अठारमा कोस्टन है जिस राजपूत राजमस ने स्वेचा से अकबर का लोहा मानने में अगवाई की तो स्वेचा से अकबर का लोहा मानने में अगवाई की थी कछवा राजमस ने इसका ओप्सन ए राइट है चलिए उन्नीसमा कोस्टन है विज्यान के छेतर में किस सासक का योगदान उलेखनिया माना जाता है विज्यान के छेतर में मित्रो सासक है स्वाई जैसिंग द्वित्य है इनका योगदान उलेखनिया माना जाता है इस कोस्टन का बी ओप्सन राइट है चलिए बीसमा कोस्टन है स्वाई जैसी एं दिवित्य मुगल समराठ द्वारा कुल कितनी बार मालवा सुबे का सुबेदार निउप्ट किया गया तो स्वाई जैसी हैं दिवित्य हैं मुगल समराड द्वारा मालवा सुबे का तीन बार सुबेदार निउप्ट किया गया था इस क्वेश्चन का बी ओप्षन राइट है चलिए अगला कोस्टन है चत्रपती सिवाजी को पुरंदर की संदी 1655 इश्वी करने हेतु विवस करने वाले सा सकते तो मित्रो चत्रपती सिवाजी को पुरंदर की संदी करने हेतु विवस करने वाले सा सकते मिर्जा राजा जैसिंग यह आपको द्यान रखने है मिर्जा राजा जैसिंग इस question का D option right है very very important question है एक्जाम में अक्सर पूछा जाता है तो आपको यह द्याने रखने है चलिए अगला question है राजे की सबसे कम अवदी के लिए मुख्यमंतरी रहने वाले राजनेता कौन है तो सबसे कम अवदी के लिए मुख्यमंतरी रहे थे हिरालाल देवपुरा इस question का D option right है मातर 16 दिन मुख्यमंतरी रहे थे यह आपको द्यान रखने है और सरवादीक समय के लिए मुख्यमंतरी रहे थे महोनलाल सुकाडिया जो की लगबग 17 वरस तक राजस्तान के मुख्यमंतरी रहे थे अगला question है राजस्तान में बल्यू पोर्टरी का प्रमुक केंदर कौन सा है बल्यू पोर्टरी का जो प्रमुक केंदर है वो है जैपुर इस question का B option right है चली अगला question है किर्पाल सिंग सेखावत ने किस कला को देश बर में फिलाया था तो बल्यू पोर्टरी इसका D option right हो जाएगा सेखावाटी से समझते महू गाम सिक्कर में इनका जनम हुआ था किर्पाल सिंग सेखावत का चलिए अगला कोस्टन है बाटाडू का कुवा बार्ड मेर किस के दुबारा बनवाया गया बताए मित्रों बाटाडू का कुवा जो की बार्ड मेर में स्थीत है ये किस के दुबारा बनवाया गया था तो ये बनवाया गया था रावल गुलाब सिंग के दुबारा इस करन का जो पर्थम चरने उसका नाम है मतसे संग यह सुजाब दिया था स्री के में मुंशी ने इसका सी ओप्सन राइट है वेरी वेरी इपोर्टेंट कोस्टन है बहुत बार एकजाम में यह पूछा गया है चलिए अगला कोस्टन है हल्दी गाटी के यूद में मुगल सेना क का नेतरतव किस के दूबरा किया गया बते दोस्तों लेट इसमें मुगल सेना का जो नेतरतव किया गया चलिए 28 कोस्टन है राजस्तान से लोगसुबा की कितनी सीटे अनुसुचित जाती के लिए अरक्षित है बते मित्रों लोगसुबा की जो राजस्तान में टोटल सीटे है वो है 25 सीटे है और इन में से अनुसुचित जाती के लिए अरक्षित सीटे है वो है 4 सीटे है इस कोस् के लिए लोग सुभा की राजस्तान में कुल कितनी सीटे अरक्षित है तो तीन सीटे अरक्षित है इसका भी ओप्सन राइट है इपोर्टेंट कोस्ट ने एक जाम में पूछे जाते हैं आपको याद रखना है पच्छिस टोटल लोग सुभाग सीट है जिसमें बात करें चा अनुसुचित जाती के लिए विदानसभा की टोटल 34 सीटे अरक्षित है इसका ओप्सन ए राइट है और विदानसभा की कितनी सीटे हैं 200 ये भी आपको ध्यान रखना है चली अगला कोस्टन है राज्य में अनुसुचित जाती का जन संक्या परतिसत कितना है राज्य में अनुसुचित जाती का जो जन संक्या परतिसत है वो है मित्रो 17.83 परतिसत है इस कोस्टन का सी ओप्सन राइट है चली अगला कोस्टन है राजस्तान में अनुसुचित जन जाती की जन संक्या का कितना परतिसत है राजस्तान में अनुसुचित जन जाती की जन संक्या का कित अगला कोश्चन है राजस्तान संग में समलित कुल कितनी रियाशते थी एक की करन का दूसरा चरन जिसका नाम था राजस्तान संग इसमें कुल नौर रियाशते समिल थी इसका डी ओप्षन राइट है और एक ठीकाना था कुशल गड़ जो की बांसवडा रियासत के अंतरगत आता था और एक एकरन का दूसरा चरण है इसकी राजदानी कोटा थी ये भी आपको यादे रखने हैं चलिए अगला कोस्टन है ग्रिशम रीतु में राजस्तान में कम वायुदाब का छेतर कांपर बनता है कम वायुदाब का छेतर बनता है मित्रों उत्तर पस्टमी छेतर मे इस कोस्टन का उपस्टन A राइट है अगला कोस्टन है गुजरात के साथ नियूंतम सीमा किस जिले की लगती है गुजरात के साथ नियूंतम जो सीमा लगती है वो लगती है मित्रों बार्ड मेर जिले की इस कोस्टन का B उपस्टन राइट है चलिए अगला कोस्टन है इन में से कौन सा जिला गुजरात के साथ सिमा नहीं बनाता है बते मितरों गुजरात के साथ इन में से कौन सा जिला सिमा नहीं बनाता है तो आपको मैंने बता है गुजरात के साथ छह जिले सिमा बनाती है बांशवड़ा डूंगरपूर उद्यपूर सिरोई जलोर बाडमेर और अगला कोस्ट ने रामसर कन्वेंशन के अनुसार निमन में से कौन सा अबयारने वेटलेंड नम भूमी के रूप में चेनित किया गया केवला देव अबयारने जो की बर्थपूर में स्तीत है इसका उप्शन ए राइट है चलिए 38 कोष्ट्न है टायर एबम ट्यूब और कारखना आप्र स्थीत है मित्रो कांक्रोली राज्स्मंद में इसका अप्स राइट है वेरी वेरी पोटन कोस्टन है अक्सर एक्जाम में ये पूछा जाता है तो आपको ध्यार रखना है टायर एबम ट्यूब का कारखना कांकरोली राजस्मंद में अस्तित है चलिए अगला कोस्टन है बारतिय वन्यजीव स्रंक्षन अधिनियम 1922 को राजस्तान में किस वर्स ल मैं मैं बताय था जो वन्नेजीव है यह मित्रो समवर्ति सूची का विश्य है कि और समवर्ति सूची का विश्य कब गोसित किया तो अब द्यूदर में गया था वन्नेजीव को 1906 में कि झलिए चालिस दीत बते हैं मितरो बार्ड मेर सांचोर विसन या किसके लिए परसी दे़ ऑप्सन आपके सामने जिफ्सम हे तू बयोगेश हे तू खनीजपदार्थ हे तू पेट्रोलिय hablar so तो बार्ड मेर सांचोर विसन पेट्रोलिय में तू परसी दे़Ska D option right है अगला question है राजस्तान का वैल लोग देवता जिसे पीरों का पीर कहा जाता है पीरों का पीर very very important question है बहुत बार एक्जाम में पुछा गया है तो बाबा राम देव जी को कहा जाता है इसका option A right है और बाबा राम देव जी के गरू का नाम था बालीनाथ यह आपको द्यान रखना है एक्जाम में अक्सर पुछा जाता है बाबा राम देव जी के गरू का नाम बालीनाथ और राजस्तान के एक मतर लोग देवता जो कवी भी थे यह आपको द्यान रखना है चोबिश बानिया इनकी रचना है अगला कोस्टन है ग्राम सभा का गठन होता है तो मित्रो ग्राम सभा का जो गठन होता है वो होता है ग्राम पंचायद छेतर की मतदाता सुची में पंजीकर्थ सदस्यों के द्वारा इस कोस्टन का उप्सन ए राइट है वेरी वेरी इपोर्टन कोस्टन है बहुत बार एक्जाम में पुछा गया है तो आपको ध्यान रखने ग्राम सभा का गठन ग्राम पंचायत छेतर की मतदाता सुची में पंजिकर्ट सदस्यों से होता है चले नेस्ट कोस्टन है सबी पंचायती राज संस्ताओं का करेकाल कितना होता है तो मित्रों पंचायती राज संस्ता है इनका करेकाल होता है पांच वरस इस कोस्टन का B option राइट है चलिए अगला कोस्टन है चोथ माता का परसिद मिला कब लगता है तो मित्रों चोथ माता का जो प्रसिद मिले वो बरता है चोथ का बरवडा स्वाई मादोपूर में माग माय में इसका option A right है अगला question है कंजर जाती की कुल देवी कोन है तो मित्रों कंजर जाती की कुल देवी है चोथ माता इस question का D option right है चलिए नेश्ट कोस्टन है दावडी किस छेतर की बोली है बोलियों से समझदीत एक कोस्टन आपके एकजाम में जरूर पुछा जाएगा तो आपको याद रखना है दावडी है मित्रो उद्यपुर छेतर की बोली इसका C ओप्षन राइट है चलिए नेश्ट कोस्टन है हिरामन तोता निमन में से किस उद्यान में देखा जा सकता है हिरामन तोता मित्रो देखा जा सकता है मुकुंद्रा हिल्स राष्ट्र उद्यान में इसका B ओप्षन राइट है और चास्मा कोस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट किस मैल को कहा जाता है तो मित्रोर राजस्तान का ताज मेäll जस्वत ठड़ा जोर्पुर को कहा जाता है इसका बी ओप्सन राइट है यह भी कोस्टन इपोर्टेंट हा बहुत बार एक्जाम में पूछा गया है तो दोस्तों यह थे मोश्ट इपोर्टेंट पचास कोस्टन्स आपको ये वीडियो कैसा लगा ये वीडियो के कमेंट बोक्स में जुरूर बताएं और इन पचास कोस्टन्स में से आपके कुल कितने कोस्टन राइट हो रहे हैं यह भी कमेंट बोक्स में जुरूर बताएं यहां पर आपका मुल्यांकन भी हो जाएगा और राजस्तान समान करने के लिए Instagram ID के माद्यम से भी मुझे फॉलो कर सकते हैं इसका लिंक भी आपको description में मिले जाएगा चलिए अब बात करते हैं लाश्ट वीडियो में जो आप से question पूछा गया था उसके बारे में लाश्ट वीडियो में आप से question पूछा गया था मारना परताब की जनम स्तली है तो मित्रो मारना परताब की जनम स्तली है कुंबल गड़ इसका डी option राइड था और आप सभी ने इस question का ज्वाब राइट दिया आपको पूने कहता हूं question का ज्वाब आप कमेंट बॉक्स में जुरूर लिखा करो चलिए अब बात करते हैं question of the day के बारे में आज का question है द्वारीका दिस्व का मंदिर कांपरस्तित है option आपके सामने कांक रोली नागोर ओसिया जैल तो मित्रो इसका ज्वाब आप कमेंट बॉक्स में जुरूर लिखे मिलते हैं next वीडियो में बहुत जल्दी तब तक के लिए जाहिंद वंदे मातरम जाभारत